दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत में जो मौजूदा railway tracks हैं, वो हाई स्पीड ट्रेन्स को रन करने में सक्षम नहीं हैं, जिसकी वजह से आज भी भारत में ट्रेनों की ऑपरेशनल स्पीड बाकी देशों के कंपैरिजन में काफ़ी कम है। लेकिन आपको जानकर काफ़ी अच्छा लगेगा कि अब Indian Railways देश में इस्तेमाल होने वाले Tracks में एक काफ़ी बड़ा बदलाव करने जा रही है। दरअसल Union Railway Ministry की तरफ से अब R-350 grade के rail tracks को एडॉप्ट करने के लिए गाइडलाइंस जारी की गई हैं, जिसके अनुसार रेलवे अपने पुराने Tracks की जगह अब नए R-350 rail tracks का यूज करने वाली है। R-350 tracks की बात करें तो इन high strength rail tracks का इस्तेमाल दुनिया भर की डेवलप्ड कंट्रीज में बड़े पैमाने पर किया जाता है, जिसके चलते ये Tracks अपनी स्ट्रेंथ को पहले ही प्रूव कर चुके हैं। इसलिए भारत में इन Tracks को बिना किसी ट्रायल के सीधे इंस्टॉल करना शुरू कर दिया जाएगा, जिसके बाद अब रेलवे बहुत ही जल्द अपने Tracks को R-350 rail से अपग्रेड करना चालू कर देगी। हालांकि भारत में पहली बार इस तरह के Tracks का इस्तेमाल किया जाएगा, इसलिए इनमें किसी भी तरह के अनयूजुअल बिहेवियर को पता लगाने के लिए रेलवे समय-समय पर इन Tracks की क्लोज मॉनिटरिंग करने वाली है। लेकिन इस खबर में सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन Tracks की मैन्युफैक्चरिंग भारत में ही डोमेस्टिक कंपनीज के द्वारा की जाएगी और कई रिपोर्ट्स के मुताबिक steel authority of India limited अगले महीने से इन rail tracks का प्रोडक्शन भी शुरू कर सकती है। देखिए, रेलवे देश में ट्रेन्स की स्पीड को बढ़ाने के लिए एक साथ कई प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है, क्योंकि रेलवे ने आने वाले समय में sleeper Vande Bharat train को रोल आउट करने का प्लान बनाया हुआ है, जिसकी टॉप स्पीड तो 220 किलोमीटर पर आवर की होने वाली है। इसलिए Tracks की कंडीशन को इम्प्रूव करने के साथ-साथ अब कवच जैसे स्वदेशी anti collision system को भी एक्सपेंड करने की जरूरत है। इसके अलावा देश भर में कैटल रनओवर के इंसिडेंट्स को खत्म करने के लिए railway tracks की फेंसिंग पर भी काम कर रही है, जिसके तहत दिल्ली मुंबई और दिल्ली हावड़ा रूट पर फेंसिंग का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों, इस पर आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।